जय हिंद दोस्तों, क्या हाल है। आज हम आपको बताएंगे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जीवन परिचय बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से कितना इंपॉर्टेंट है। आप लोग देख सकते हो यहाँ पर प्रूफ के तौर पर कि भैया हर साल बोर्ड एग्जाम में आता है Acharya Ramchandra shukla ka jivan parichay. Previous year question paper है और यहाँ पर आप लोग देखोगे कि भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय कितना इंपॉर्टेंट है। देख सकते हो ये भी यहाँ पर आया हुआ है ना, और एक क्वेश्चन पेपर मेरे पास ये रहा, इसमें भी आप लोग देखोगे तो ये देखो आया हुआ है। तो बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है और पांच नंबर का बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलो मैं आपको बताता हूं आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय। याद करने में बिल्कुल भी कठिनाई नहीं होगी, बिल्कुल भी दिक्कत छोड़ दो, क्योंकि विकास भैया बता रहा है, ठीक है, बिल्कुल आसान भाषा में लिखा हूं। तो चलो शुरू करते हैं आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय। तो देखो ऐसे याद करना, आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जन्म सन अठारह सौ चौरासी ईस्वी को उत्तर प्रदेश राज्य के बस्ती जिले के आगोना नामक ग्राम में हुआ था। कैसे याद करोगे भैया, इनका जन्म जो हुआ था अठारह सौ चौरासी ईस्वी को हुआ था, उत्तर प्रदेश राज्य था, बस्ती जिला था, आगोना नामक ग्राम था। ऐसे याद करो बस, ठीक है। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रवली शुक्ल तथा माता का नाम विभासी देवी था। तो पिता का नाम क्या था भैया? पंडित चंद्रवली शुक्ल, और माता का नाम विभासी देवी, ठीक है। तो ऐसे याद कर लेना। उसके बाद आता है हमारा कि भाई ए, ए, इनकी माता एक धार्मिक महिला थी। किसी की भी माता धार्मिक ही होती है, तो विदुषी एवं धार्मिक महिला थी, आप ऐसे भी लिख सकते हो। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इनके पिता के पास मिर्जापुर में हुई थी। तो इनकी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई? मिर्जापुर में। मतलब जब ये बचपन में थे तो इनकी प्रारंभिक शिक्षा होती है, हर एक स्टूडेंट की होती है। तो इनकी प्रारंभिक शिक्षा कहाँ पर हुई? इनके पिता के पास मिर्जापुर में, क्योंकि मिर्जापुर में इनके पिताजी का क्या थे भैया? कानून गो थे, ठीक है। तो याद भी कर सकते हो क्या थे? कानून गो थे। तो ऐसे याद कर लो, ठीक है। अपने पिता के पास ये पढ़ाई की, और ना याद हो तो कोई दिक्कत नहीं, ऐसे ही लिखना। मिशन स्कूल से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की। तो भैया इनका दसवीं का परीक्षा कहाँ से उत्तीर्ण किए? मिशन स्कूल से। तो ये याद कर लेना, बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके बाद भैया इन्होंने इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए इलाहाबाद में दाखिला लिया, मतलब उच्च शिक्षा के लिए इलाहाबाद आए, जहां पर इनका पढ़ाई में मन नहीं लगा और परीक्षा से पहले ही विद्यालय छूट गया। देख सकते हो ना, ऐसे याद करना। उसके बाद है इनके, इसके बाद मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी कर लिए। भाई मिर्जापुर में इनके पिताजी भी न्यायालय में नौकरी करते थे, कानून गो थे, तो ये भी न्यायालय में नौकरी कर लिए, ठीक है। उसके बाद न्यायालय की नौकरी छोड़कर ये मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। कोई नौकरी क्यों छोड़ेगा? क्योंकि नौकरी इन्हें पसंद नहीं थी, स्वभाव के अनुकूल नहीं थी, बिल्कुल सिंपल, ठीक है। उसके बाद है अध्यापन कार्य करते हुए इन्होंने अनेक कहानी, कविता, नाटक, निबंध आदि की रचना की, ठीक है। तो ये सब करते रहे। उसके बाद इनकी विद्वता से प्रभावित होकर इन्हें हिंदी शब्द सागर के संपादन कार्य में सहयोग के लिए काशी नागरी प्रचारणी सभा में सम्मान सहित बुलाया गया। देखो ये क्या है, बहुत ही प्रतिभाशील थे, ठीक है। तो इसलिए इन्हें हिंदी शब्द सागर के संपादन कार्य के सहयोग के लिए काशी नागरी प्रचारणी एक सभा होती थी, पत्रिका होती थी, उसकी सभा थी, तो वहां पर इनको सम्मान सहित बुलाया गया। इन्होंने 19 वर्षों तक काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका का संपादन किया। देख सकते हो ना, ये फेमस पत्रिका है काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका, इसलिए मैंने इसको हाईलाइट किया है। संपादन किया। कुछ समय पश्चात इनकी नियुक्ति काशी हिंदू हिंदी विश्वविद्यालय के प्राध्यापक के रूप में हो गई। मतलब काशी के हिंदी विश्वविद्यालय जो है वहां पर प्राध्यापक के रूप में इनकी नियुक्ति हो गई, क्योंकि ये प्रतिभाशील थे भाई, है ना।
के रूप में हो गई। आ, कुछ दिनों बाद हिंदी विभाग के अध्यक्ष भी हो गए। तो भाई हिंदी विभाग के बिल्कुल अध्यक्ष भी बन गए, प्राध्यापक के बाद एक अध्यक्ष उच्च पद होता है तो वो भी ये बन गए, ठीक है। स्वाभिमानी और हिंदी के महान निबंधकार, आलोचककार, साहित्यकार, शुक्ल युग के युग प्रवर्तक है ना, कि सन 1941 ईस्वी को स्वर्ग सिधार गए, यानी मृत्यु हो गई। तो ऐसे याद करना भाई, इसी तरीके से लिख लो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। चलो अब मैं आप लोगों को याद करवा देता हूं आसानी से। कैसे याद होगा भैया, देखो सबसे पहले माइंड में बसाओ कि भाई आचार्य रामचंद्र शुक्ल का जीवन परिचय आप याद कर रहे हो। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का जो जन्म हुआ वो अठारह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ। उत्तर प्रदेश राज्य था बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रवली शुक्ल एवं माता का नाम विभासी देवी था। ये हाईलाइटेड पॉइंट याद रखो, इसके बाद ये सारी चीजें बना कर लिख देना, ठीक है। और इनकी माता एक धार्मिक महिला थी, ठीक है, बिल्कुल सिंपल कि भाई धार्मिक महिला सभी की माताएं होती है, तो लिख सकते हो धार्मिक महिला थी, विदुषी एवं धार्मिक महिला। इनकी प्रारंभिक शिक्षा इनके पिता के पास मिर्जापुर में हुई, क्योंकि मिर्जापुर में इनके पिताजी क्या थे, कानून गो की नौकरी में थे, तो इसलिए इनकी प्रारंभिक शिक्षा इनके पिताजी के पास मिर्जापुर में हुई। I hope समझ रहे होंगे। मिशन स्कूल से दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण किए, ठीक है। उसके बाद इन्होंने इंटरमीडिएट की परीक्षा के लिए इलाहाबाद में दाखिला लिया, मतलब उच्च शिक्षा के लिए इलाहाबाद में दाखिला लिया, इलाहाबाद आए, ठीक है। दसवीं की परीक्षा मिशन स्कूल से उत्तीर्ण किए थे और उच्च शिक्षा के लिए इलाहाबाद आए, लेकिन परीक्षा से पहले ही विद्यालय छूट गया, क्योंकि ये गणित में कमजोर थे और इनका मतलब उच्च शिक्षा के लिए मन नहीं लगा, ठीक है। उसके बाद इसके बाद इन्होंने मिर्जापुर के न्यायालय में नौकरी कर ली। देख सकते हो ना, मिर्जापुर के न्यायालय में, क्योंकि मिर्जापुर में इनके पिताजी कानून को थे तो वहीं पर न्यायालय में नौकरी कर ली, ठीक है। उसके बाद क्या है, न्यायालय की नौकरी छोड़कर ये मिर्जापुर के मिशन स्कूल में चित्रकला के अध्यापक हो गए। अब याद याद रखना, मिशन स्कूल जो है यहाँ से इन्होंने दसवीं की परीक्षा उत्तीर्ण की थी, ठीक है। क्या है, दसवीं की परीक्षा, और उसी स्कूल में क्या हुए, चित्रकला के अध्यापक हो गए, ठीक है। उसके बाद भैया अध्यापन कार्य करते हुए इन्होंने अनेक कहानी, कविता, नाटक, निबंध आदि की रचना करते रहे। अब देखो, जब ये अध्यापन कार्य कर ही रहे थे, उसी बीच ये क्या है, नाटक, कहानी, कविता, ये सब कुछ लिखा करते थे। आलोचना कह लो, क्योंकि ये बहुत ही मतलब घन मस्त आलोचक थे कह लो, बहुत अच्छे आलोचक थे, ठीक है। तो ये आलोचक कार्य भी थे, तो लिख सकते हो कि भाई आलोचना भी लिखते थे, क्योंकि आगे भी इंपॉर्टेंट है, मैं बताऊंगा, ठीक है। उसके बाद भैया क्या है, इनकी विद्वता से प्रभावित होकर इन्हें हिंदी शब्द सागर के संपादन कार्य में सहयोग के लिए काशी नागरी प्रचारणी सभा में सम्मान सहित बुलाया गया। देखो, काशी नागरी प्रचारणी सभा क्या थी भैया, काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका जो थी पहले, उसकी एक सभा थी, वहां पर इनको सम्मान सहित बुलाया गया, क्योंकि ये बहुत ही प्रतिभाशील थे।
ठीक है, बहुत ही मेहनती थे इस तरीके से, तो इसलिए इन्हें बुलाया गया काशी नागरी प्रचारणी सभा में। फिर ये क्या है, उन्नीस वर्षों तक काशी नागरी प्रचारणी पत्रिका का संपादन करते रहे। ठीक है, कुछ समय पश्चात इनकी नियुक्ति काशी हिंदी विश्वविद्यालय के प्राध्यापक के रूप में हो गई। उसके बाद क्या हुआ, कुछ दिनों बाद ये हिंदी विभाग के अध्यक्ष भी बन गए। कहाँ पर भैया, हिंदी विश्वविद्यालय में। ठीक है, एक अध्यक्ष पद भी होता है ना प्राध्यापक के ऊपर। उसके बाद स्वाभिमानी और हिंदी के महान निबंधकार, शुक्ल युग के युग प्रवर्तक आप कह सकते हो। ठीक है, क्या है, शुक्ल युग के युग प्रवर्तक, तो महान निबंधकार, शुक्ल युग के युग प्रवर्तक और महान आलोचककार साहित्यकार सन 1941 ईस्वी को स्वर्ग सिधार गए। यानी इनकी मृत्यु कब हुई थी, 1941 ईस्वी। ऐसे याद कर लो, आसानी से याद हो जाएगा। अब देखो 3 नंबर तो तुम्हें जीवन परिचय लिखने के मिल जाएंगे, अब 2 नंबर तुम्हें रचनाएं लिखने के मिलेंगे, तो वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। ठीक है, तो ये देखो ऐसे रचनाएं याद कर लो भैया, इनकी महत्वपूर्ण रचनाएं बिल्कुल ऐसे ही लिखना कि भाई महत्वपूर्ण रचनाएं। सबसे पहले इनके इंपॉर्टेंट निबंध है भैया चिंतामणि और विचार भी थी, ये इनके इंपॉर्टेंट निबंध हैं। उसके बाद आलोचना में याद रखना कि भाई रसमीमांसा, त्रिवेणी और सूरदास, ये इनकी आलोचनाएं हैं, याद कर लेना। ये रचनाएं पूछी भी जाती हैं बोर्ड एग्जाम में कि भाई रसमीमांसा किस विधा की रचना है या किसकी है। उसके बाद कहानी, ग्यारह वर्ष का समय एक इनकी कहानी थी, ये भी याद कर लेना। और इतिहास में हिंदी साहित्य का इतिहास इनकी एक रचना है, उसको भी याद कर लेना, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, तो सारी की सारी रचनाएं याद कर लेना, सारा का सारा यहाँ पर आप जीवन परिचय का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। तो I hope आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। और हाँ दोस्तों, अगर आप इंपॉर्टेंट जीवन परिचय देखना चाहते हो, तुलसीदास, सूरदास, महादेवी वर्मा, है ना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, तो आपको ऊपर दिख रहा होगा, यहाँ पर क्लिक करके आप लोग जीवन परिचय देख लो, या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप लोग सारे जीवन परिचय तैयार कर लो। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भाई बोर्ड एग्जाम की दृष्टि से, दस नंबर का पूछा जाता है, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ। ठीक है, तो, तो चलो मैं मिलता हूँ आपसे किसी नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।